सो जो लोग भी टीचर की तैयारी कर रहे हैं उन सब के लिए एक अच्छी न्यूज़ है। शिक्षकों की एक और बड़ी बहाली जल्द, अक्टूबर नवंबर में आयोग विज्ञापन। तो राज्य में जल्द ही शिक्षकों की एक और बड़ी बहाली होगी। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सरकारी स्कूलों में शिक्षकों की कमी को पूरा करने के लिए आने वाले समय में होने वाली भर्ती के लिए शिक्षा विभाग को तैयारी शुरू करने को कहा है। माना जा रहा है कि अक्टूबर या नवंबर में नई बहाली का विज्ञापन जारी हो सकता है। इसी कड़ी में गुरुवार को मुख्यमंत्री के साथ शिक्षा मंत्री प्रो चंद्रशेखर और शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक की बैठक हुई। मुख्यमंत्री ने शिक्षा विभाग में रिक्त शिक्षकों के सभी पद जल्द भरने के लिए निर्देश दिया है। यह भर्ती बिहार लोक सेवा आयोग यानी bpsc के द्वारा कराया जाएगा। सूत्रों के मुताबिक सीएम ने शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर व शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव से कहा कि bpsc की तरफ से वर्तमान शिक्षक नियुक्ति की प्रक्रिया पूरी होने के तत्काल बाद शिक्षक नियोजन की एक और तैयारी कराए। हाल ही में शिक्षकों की कमी को पूरा करना है। सीएम हाउस में हुई इस उच्च स्तरीय मीटिंग में शिक्षा विभाग को राज्य के स्कूलों के शिक्षकों की कमी को पूरा करने के लिए टास्क दिया गया। इसके अलावा इस मीटिंग में शिक्षा विभाग से जुड़े नीतिगत मामलों पर भी चर्चा की गई। सूत्र बताते हैं कि इससे पहले हुई मीटिंग में जो निर्देश दिए गए थे उनके पालन के संदर्भ में उठाए गए कदमों की जानकारी भी मुख्यमंत्री ने ली। सूत्रों का यह कहना है कि बैठक में हाल ही में शिक्षक नियोजन में बीएड डिग्री से जुड़े सुप्रीम कोर्ट में फैसले पर भी अनौपचारिक चर्चा हुई। जो अभी बीएड और डीएलएड का जो मुद्दा चल रहा है तो उन पे भी वहाँ पे मीटिंग में बात हुआ था। तो उल्लेखनीय है कि शिक्षक दिवस के अवसर पर सरकारी कार्यक्रम में प्रदेश के शिक्षा मंत्री चंद्रशेखर ने अगली बार एक लाख से अधिक शिक्षकों की नियुक्ति के संदर्भ में घोषणा की थी। तो अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रखें। मान लीजिए किसी का इसी वैकेंसी में नहीं हो पा रहा है तो अगली वाली वैकेंसी में आप अपना कोशिश पूरा करें कि उसमें सिलेक्शन हो जाए। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। हमारे चैनल पे आपको मैथ्स से रिलेटेड और कोई भी एग्जाम से रिलेटेड सभी न्यूज़ आपको मिल सकेगा। So thank you for watching.